नमस्कार दोस्तों, यदि आपका बीज जल्दी निकल जाता है, आप में टाइमिंग की कमी है या शर्मिंदगी महसूस हो रही है, तो शीघ्र पतन रोकने के लिए एक बेस्ट दवाई जिसकी आप एक खुराक लेने के बाद आपको उसके फ़ायदे मालूम पड़ने लगेंगे। तो ये medicine कौन सी है, उस medicine की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे अगर हम सबसे पहले बात करेंगे तो उस medicine के बेसिक डिटेल के बारे में, साथ में एमआरपी के बारे में, उसका उपयोग किस कंडीशन पे किया जाता है, साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं और इस medicine को कब और कैसे लेना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें सबसे पहले तो उसके बेसिक डिटेल के बारे में, जिसमें कैप्सूल का नाम क्या होता है, यानी इस कैप्सूल का नाम क्या है, तो इस कैप्सूल का नाम है fludac Capsule. Fludac Capsule, अगर इसके हम साल्ट की बात करें, कौन सा साल्ट इसके अंदर पाया जाता है, तो इसमें पाया जाता है फ्लोजेंथिन कैप्सूल फॉर्म में रहती है, जो कि ट्वेंटी एम जी की स्ट्रेंथ में रहती है। अगर इसके हम कंपनी की बात करें, यानी मैन्युफैक्चर कौन करता है, तो ये कैंडिला फार्मास्यूटिकल के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। वहीं अगर इसकी एमआरपी की बात करें तो ये आपको छिहत्तर रुपये की पंद्रह कैप्सूल मिल जाती है, यानी ये एक सस्ती कैप्सूल है और premature ejaculation को रोकने में भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव मानी जाती है। अगर इस medicine के हम यूजेज की बात करें, किस कंडीशन पे इस medicine का उपयोग किया जा सकता है, तो जैसे कि शीघ्र पतन, यानी किसी को अगर premature ejaculation जिसमें शारीरिक संबंध बनाने के दौरान वीर्य जल्दी निकल जाता है, उसको शीघ्र पतन कहते हैं, तो उसको ट्रीट करता है। साथ साथ इस कैप्सूल में शीघ्र पतन को रोकने और टाइमिंग बढ़ाने की क्षमता भी होती है, यानी आपको शारीरिक संबंध भी बनाने में मदद करता है और साथ में टाइमिंग को भी बढ़ाता है। अगर इस कैप्सूल के और यूजेस की बात करें तो ये ट्रीट करता है डिप्रेशन, यानी अगर कोई बंदा डिप्रेस रहता है तो उसको ठीक करता है। पैनिक डिसऑर्डर की प्रॉब्लम है या ओसीडी की डिसऑर्डर, इसमें क्या होता है, इमेजेस आते रहते हैं जिससे वो बंदा एंग्जाइटी और डिप्रेशन काज करने लगता है, तो ये medicine उसको भी ट्रीट करती है। अब बात करेंगे इस medicine को आप कब और किस प्रकार से ले सकते हैं, तो ये medicine एक प्रिस्क्राइब बेस्ड medicine है, यानी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से इस medicine को दी जाती है। ये एक कैप्सूल आप दिन में एक बार या दो बार खा सकते हैं अगर आपके डॉक्टर ने एडवाइस की है तो। अगर इस medicine के हम खाने की बात करें तो ये medicine डॉक्टर के द्वारा लगभग पाँच से सात दिनों के लिए या उससे ज़्यादा टाइम के लिए दी जा सकती है प्रॉब्लम के हिसाब से। वहीं इस medicine के साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं, तो इस medicine की जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं, जैसे कि दस्त आना, नींद ना आना, मुंह का सूखना, थकान महसूस होना, उल्टी आना, पसीना निकलना, सर दर्द होना, भूख न लगना, तो ये कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं। अगर इनमें से कोई कॉम्प्लिकेटेड साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं तो इस medicine को तुरंत लेना बंद कर देना चाहिए और अपने डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए। I hope दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो। अगर ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ऐसी वीडियो और चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you दोस्तों।